परदान मंतरी नरेंदर मोधी 27 दिसंबर को धरमशाला में 3 गंटा रुकेंगे खाद्यापूर्ती मंतरी किशिन कपूर ने धरमशाला में पत्रकारों को संबोधित करते हुए बताया कि परदान मंतरी 27 दिसंबर को दोपहर 12 बजे रैली स्टल पर पहुंचेंगे और 3 बजे तक कारेकर में मौजूद रहेंगे गौटलब है कि परदान मंतरी परदेश सरकार के एक साल के सफल कारेकाल के उपलक्ष में आयोजित रैली में भाग लेने धरमशाला आ रहे हैं इस मौके पर वे पुलिस मेदान धरमशाला में आयोजित विशाल जनसबा को संबोदित करेंगे किशिन कपूर ने कहा कि परदेश सरकार परदान मंतरी के दोरे को एतिहासिक बनाने के लिए तैयारियों में जुट गया है किशिन कपूर ने कहा कि परदान मंतरी समाहरों में परदेश सरकार के एक वर्ष के कारेकाल की उपलब्दियों पर बनाई गई लगू फिल्म भी देखेंगे इस मौके पर प्रधान मंत्री एक वर्ष की उपलब्धियों पर प्रकाशित पुस्तक और कौफी टैबलेट बुक का भी बिमोचन करेंगे खाद्या पूर्ती मंत्री ने बताया कि समाहरों में प्रदेश की लोक संस्कृति की जलक भी दिखाई जाएगी इस सबस्वर पर प्रदेश के विभिन जिला के सांस्क्रेतिक डल रंगारंग प्रस्तूति देंगे उन्होंने कहा कि मुके मंत्री जैराम ठाकुर स्वें समाहरों की तैयारियों की निगरानी कर रहे हैं इस सिलसले में 22 दिसंबर को फिर सभी के साथ बैठक की विवस्ता की जाएगी किशन कपूर ने कहा कि परदान मंत्री की रैली को लेकर सभी लोगों में उत्सा है विदेशों में बसे हिमाचली लोग भी रैली में भाग लेने धरमशाला आने को उत्लुक हैं उन्होंने एक वाक के साज़ा करते हुए कहा कि शोशल मीडिया पर रैली में भाग लेने के लिए उनके दोरा किये गए आगरे के जबाब में उमाण में बसे हिमाचली लोगों ने रैली में आने की इच्छा जिताई है ये इस बात को दर्शाता है कि परदान मंत्री के पती लोगों में कितना प्रेम हैं किशन कपूर ने कहा कि रैली में राज्जे के खर जिला से बड़ी संक्या में केंदर और प्रदीश सरकार की योजनाओं के लाभार्थी भाग लेंगे उनके यातायात ठैरने वा भोजन की विवस्ता की गई है सभी बसों में लाभार्थियों के साथ दो दो सरकारी अधिकारी भी रहेंगे जो धरमशाला में वहन की पार्किंग एवं स्थवस्तल पर लाभार्थियों को पहुचाने की विवस्ता देखेंगे बसों में पार्टी संगठन की ओर बस प्रमुक्त भी रहेंगे वे बस में तेनात सरकारी अधिकारी से संपर्म Lance में रहेंगे संबंदित विभाग के जिला अधिकारी परभारी के तौर पर अन्य जिलों से आने वाले अपने बिभाग से जुड़े लावार्थियों से भी संपर करेंगे रैली में हर्जला के लावार्थियों की आसान पहचान के लिए विशेश कलर स्कीम लागू की गई है 27 तरी दिमार्चल सकार की जो एक परस बीदीन भार रेज़ की तेराम की सकार यहां जो रैली हो रही है उस रैली का विया अलावार्थियों की अधिकारियों के साथ अभी पैठे की और वहां भी इसर में पैशने को दिये रहे है मुख्या मंत्री जी हमारे प्रदेश के अभरी सिफ्टेर अलावर्ची जब यहां सीद काले 70 था तो सुएंग उन्होंने भी त्यारियों की यहां लेकर त्यारियों के जिसका अपने आख को बागा रेक्शन किया है और हमारे परदेश के प्रदेश के अभर्देश के लिए वजाण का झाख कोड़ी है त्यारियों के लिए त्यारियों के लिए हमारा सब्रेदा में है भार्ति जप्ता पार्टी हर बूत हुएंदा कर दो रैली के लिए जैरियों के लिए वहां हमारे जो सगठन के लोग हैं और लोगों को प्रदेश स्टकार की जो रोजना है उसके बारे जाब करें यह रैली एक इत्यासिक रैली होगी दिमार्चल प्रदेश में एक इत्यासिक ने आपनना जुड़ेगा ये रेल्य आप खुटकृर्प रेल्य होगी लोगों में बहुत हुज़ा सार कितने बज़े तक आ जाएंगे प्रधानमंत्री और लगभग कितने रेत के राजेंगे। लगबद बारा बारा बजे आ जाएंगे इलैंट करेंगे और सौब बारा बजे मदर यहां पुलिस क्रोंडर पहुंचागे। सर प्रधान मंतरी जी का भासनी होगा कि या कुछ और सांसकृति की आने कारिकर होगे। जिसकी जानकर मैंने भी प्रेस बारता में आपको देने हैं। और इस्रैली में बहुत सारे लोगों का आने का रहा है। एक उमान के से आ रहा है, वो बोलता है कि मैंने स्पेसल इस्रेली के लिए मैं स्टाइक्तिरी को आ रहा हूँ, उसे अंदाजा लगाए जा सकता है, कि विदेशों में जो मतलब हिमाचल के लोग हैं, वो भी आने के लिए उसक है, यहां आने के लिए. थैंक्यू ज़र.